Yeah hi everyone, so welcome to my YouTube channel MBA Pathshala. मेरे यूट्यूब चैनल MBA Pathshala पे आप सभी लोगों का स्वागत है। आपको पता है हम लोग Time and Work के CAT 2022 में जो क्वेश्चंस आए थे उनको कवर कर रहे थे। So we have already covered two questions. उन दोनों क्वेश्चंस को हम लोगों ने बहुत ही डिटेल में समझा था। तो ऐसे ही हम लोग थर्ड क्वेश्चन देखते हैं जो CAT 2022 में ही आया था। ठीक है, मैंने पिछली वीडियो में बोल दिया था कि यार मुझे नहीं लगता कि दो से ज़्यादा क्वेश्चंस CAT 2022 में आए थे, बट जब मैं क्वेश्चंस देख रहा था तो मुझे एक क्वेश्चन और मिला जो मैंने पहले स्किप कर दिया था। ठीक है, तो उस क्वेश्चन को देखते हैं जरा। ठीक है, दूसरी बात मैं आप लोग बताना चाहूँगा, अगर आप लोगों ने हमारा ऑफिशियल Telegram Channel ज्वाइन नहीं करा है जिसका नाम भी MBA Pathshala है, आप लोग इसको जरूर ज्वाइन कर लेना। इसका लिंक आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में भी पिन मिल जाएगा। ठीक है, चलिए जी, सो, ये क्वेश्चन हम लोगों ने कवर कर लिया था, ये वाला भी कवर कर लिया था, ये वो क्वेश्चन है जो हम लोगों ने नहीं किया था। ठीक है, so this one is from slot 3, ये स्लॉट 3 का क्वेश्चन है गाइस। ठीक है, तो देखते हैं जरा इस क्वेश्चन को। ठीक है, हाँ, so this one is from slot 3। ठीक है, एक्चुअल में ये क्वेश्चन जिस कॉन्सेप्ट पे बेस्ड है उसको मैं बोलता हूँ एमडीएच कॉन्सेप्ट। ठीक है, एमडीएच क्या होता है, जैसे नंबर ऑफ मैन थे कुछ पहले, वो कितने कुछ दिन काम करते थे, दिन में कुछ घंटे काम करते थे और उनकी कुछ एफिशिएंसी होती थी, और वो जितना काम करते थे उसको हम लोग डब्ल्यू वन बोलते हैं। काम को हमेशा डिवाइड किया जाता है, तो ये इक्वल्स टू होता था इतने आदमियों के, वो दिन में इतने काम कर, इतने दिन काम कर रहे हैं, दिन में इतने घंटे काम कर रहे हैं और इतनी एफिशिएंसी से काम कर रहे हैं। We have to divide it by W two. ठीक है, तो ये दोनों आपस में क्या होता है, इक्वल होता है, बस हमें ये पता होना चाहिए। ठीक है, मतलब क्या लॉजिक लगता है इसमें, इतने आदमी इतने दिन में इतना काम करते हैं, तो बताओ कितने आदमी कितने दिन में कितना काम करेंगे। ठीक है, तो कभी भी अगर इस तरह का सिनेरियो आ रहा हो तो हम एमडीएच कॉन्सेप्ट यूज कर सकते हैं। अब इस क्वेश्चन में भी एमडीएच कॉन्सेप्ट यूज होगा। Group of N people worked on a project, they finished 35% of the project by working 7 hours a day for 10 days. ठीक है, group of N people, N people है, ठीक है, वो, अ, अ, 35% of the project by working 7 hours a day for 10 days, 10 दिन तक काम करते हैं और डेली 7 घंटे काम करते हैं। उन्होंने कितना काम किया, 35% काम किया। ठीक है, thereafter 10 people left the group. पहले कितने लोग थे ग्रुप में, एन लोग थे, अब 10 लोगों ने ग्रुप छोड़ दिया तो कितना हो जाएगा, एन माइनस टेन। ठीक है, and the remaining people finish the rest of the project in 14 days. Remaining people finish the rest of the project in 14 days. Rest of the project यानी कि 14 दिन में और डेली 10 घंटे काम करके। और कितना काम, पहले 35% काम, तो अभी रिमेनिंग वर्क करना है। ठीक है, रिमेनिंग वर्क करना है अपने को, इन्होंने रिमेनिंग वर्क किया है ना। Thereafter 10 people left the group and the remaining people finish the rest of the project. तो रेस्ट ऑफ द project, अगर पहले project का 35% पार्ट पूरा हो चुका है तो कितना बचा है, 65% पार्ट बचा है। ये बात आप लोगों को समझ में आ गई क्या? ठीक है, तो इसको सॉल्व कर लो मेरे भाई, यहाँ से सॉल्व करके एन का वैल्यू निकल जाएगा। देखो जरा, 5 से उड़ाओगे तो यहाँ पर कितना आएगा, 7 आएगा, यहाँ पर उड़ाओगे तो कितना आएगा, 13 आएगा। ठीक है, एंड टेन से टेन रिड्यूस हो जाएगा, बिल्कुल सही बात है। सेवन वन जा सेवन, सेवन टू से कितना होता है, फोर्टीन होता है। Thirteen into N cross multiply करेंगे तो थर्टीन एन आएगा, और उधर मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा हमारे पास, देखो जल्दी से कितना आने लग रहा है। सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, ये सेवन उधर जाएगा, सेवन इंटू टू फोर्टीन हो जाएगा, फोर्टीन इंटू एन कितना आएगा हमारे पास, फोर्टीन एन आएगा, फोर्टीन इंटू माइनस टेन कितना आएगा, माइनस का वन फोर्टी आएगा। यहाँ से अगर मैं सॉल्व करता हूँ तो एन का वैल्यू कितना आने लग रहा है, वन फोर्टी आने लग रहा है। आपको बिलीव नहीं हो रहा होगा कि ये क्वेश्चन कैट में आया हुआ है, बट कैट 2022 के स्लॉट थ्री का क्वेश्चन है ये, ठीक है। कैट 2022 के स्लॉट थ्री का क्वेश्चन है, आपको बिलीव नहीं होगा। मैं लिटरली बोलता हूँ फोकस ऑन योर कॉन्सेप्ट्स, ठीक है, आप अपने कॉन्सेप्ट पे फोकस करो। बट बच्चे को पता क्या लगता है कि नहीं यार कैट में तो बहुत टिपिकल टिपिकल क्वेश्चंस आते हैं, हमें तो डिफिकल्ट डिफिकल्ट क्वेश्चन ट्राई करने हैं। आपको Time and Work के तीनों क्वेश्चन कराए मैंने, ठीक है। बहुत सारे बच्चे Time and Work के पता नहीं कैसे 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 क्वेश्चंस करते रहेंगे, परेशान होते रहेंगे, उन खुद ही फील ले लेंगे कि हाँ उनको कुछ नहीं आता, उनको खुद ही रियलाइज कर लेते हैं कि मुझे कुछ आता ही नहीं, मुझसे क्वेश्चन हो नहीं रहे। मैं, मैं खुद कहता हूँ कि यार एग्जाम में अगर इस लेवल तक की चीजें आने लग रही है ना, तो दो लेवल ऊपर तक की तैयारी करो, बट अपने मन में एक क्लैरिटी रखो कि हाँ एग्जाम का लेवल ये है, तैयारी दो ऊपर लेवल की करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट इतनी क्लैरिटी रखो कि हाँ भाई एग्जाम में इस लेवल के क्वेश्चन आते हैं, बात खत्म। हम क्यों आगे परेशान हो रहे होते हैं, मुझे ये समझ में नहीं आ रहा, ठीक है। आपको पता होना चाहिए कि मेरे एग्जाम का लेवल ये है, डेट सेट, बात खत्म यार, ठीक है। और ये आपको तीनों क्वेश्चन कराए Time and Work के, आप तीनों क्वेश्चंस को देखो ना, ठीक है। इससे पहले दो क्वेश्चंस करे, तीसरा क्वेश्चन ये था, क्या था इन क्वेश्चंस में, कुछ भी नहीं था यार, ठीक है। चलो अब जो नेक्स्ट टॉपिक हमारा होगा वो होगा टाइम स्पीड डिस्टेंस, मैंने आपको बताया भी था, ठीक है। नेक्स्ट हम जिस टॉपिक के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कवर करेंगे वो है टाइम स्पीड डिस्टेंस। जहां तक मैंने देखा है टाइम स्पीड डिस्टेंस के भी कैट 2022 में तीन चार क्वेश्चंस आए थे, ठीक है। टाइम स्पीड डिस्टेंस के बाद we will cover questions from geometry and mensuration, ठीक है। क्योंकि मैंने ऐसा देखा है कि टाइम स्पीड डिस्टेंस का कॉन्सेप्ट ना Geometry के क्वेश्चंस में भी यूज किया है उसने, ठीक है, Geometry के क्वेश्चंस में भी यूज किया है। तो टाइम स्पीड डिस्टेंस के तुरंत बाद हम लोग Geometry और मेंसुरेशन के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करेंगे जो हमारे कैट 2022 में आए थे, ठीक है।